नेक्स्ट, मनन ने एक व्यवसाय में छिहत्तर हज़ार का निवेश किया, कुछ महीने बाद Vivek सत्तावन हज़ार के साथ उसके साथ जुड़ गया। अब देखो यहाँ पर है मनन और Vivek, इन्होंने लगाया seven six double triple zero और इन्होंने लगाया फिफ्टी सेवन थाउजेंड, ठीक है। तो अब यहाँ पर बात यह आती, कुछ महीने के बाद Vivek ने यहाँ पर लगाया पैसा, तो वर्ष के अंत में कुल लाभ के बीच उनका दो एक के अनुपात में विभाजित किया गया। दैट मीन्स आपको एक चीज़ तो पता होगी, जब हम कोई business स्टार्ट करते हैं तो investment into time is equal to हमको क्या होता है, प्रॉफिट होता है। तो प्रॉफिट का रेशियो यहाँ पर मिला है two is to one, that means into ये आपका क्या है, ये है आपका इन्वेस्टमेंट और यहाँ पर टाइम से मल्टीप्लाई हुआ होगा। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई टाइम देखो, इसने तो स्टार्टिंग में पैसा लगाया पूरा का पूरा, बट ये हटा देते हैं यहाँ से, इसका मुझे नहीं पता, तो इसका मान लेते हैं एक्स टाइम के लिए पैसा इन्वेस्ट हुआ होगा। अब प्रोडक्ट इसका करेंगे तो देखो यहाँ पर एक चीज़ और कर सकते हैं, यहाँ पर क्या है, जीरो का कोई यहाँ पर जब रेशियो बना रहे होते हैं तो जीरो की कोई वैल्यू उतनी बचती नहीं है। तो ट्वेल्व है, ट्वेल्व का मल्टीपल यहाँ पर कर लीजिए, फिफ्टी सेवन और सेवेंटी सिक्स क्या किसी से कटेगा, नाइनटीन से कट जाएगा, नाइनटीन थ्री जा, सॉरी नाइनटीन फोर जा और नाइनटीन थ्री जा। तो अब देखो आसान कैलकुलेशन हो जाती है, ट्वेल्व इंटू फोर करोगे तो ये फोर्टी एट आ गया। अब यहाँ पर ये थ्री इंटू एक्स किया गया होगा, ये थ्री जो बचा है थ्री इंटू एक्स। अब देखो यहाँ पर जो डिवाइड किया गया है वो प्रॉफिट मिला है टू इस टू वन के रेशियो में। अब टू इस टू वन के रेशियो में मिला है, अगर टू वाली वैल्यू यहाँ पर फोर्टी एट है तो वन वाली वैल्यू आपको कंफर्म हो जाएगी कितनी होगी, ट्वेंटी फोर होगी। तो दैट मीन्स आप बोल सकते हो यहाँ पर क्या, यहाँ पर आप क्या करोगे, ये जो ट्वेंटी फोर आया कैसे आया, three into x is equal to twenty four आया होगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, थ्री से डिवाइड करेंगे, एक्स की वैल्यू यहाँ पर एट आ जाएगी। दैट मीन्स Vivek का पैसा आठ महीने के लिए इन्वेस्ट रहा है, तो Vivek कितने महीने बाद व्यवसाय में जुड़ा, यानी पूरे साल तक business चला जिसमें आठ साल Vivek रहा business में, तो इसका मतलब है चार महीने बाद जुड़ा होगा। तो टोटल से माइनस इन्वेस्ट रहा, यहाँ पर आंसर जो आएगा ये फोर, ये आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। इन्होंने यहाँ पर ये सिक्स टिक किया, गलत हो गया इनका आंसर।